हेलो दोस्तों, welcome back to Hindi Android Guru YouTube channel. दोस्तों आज मैं बताऊंगा, अगर आपने गलती से किसी को मोबाइल दिया था या कोई आपका फ़ोन लेके आपका फ़ोन नंबर जो है कॉल call forwarding पे कर दिया, मतलब कोई भी कॉल करते हैं तो दूसरे कहीं पे कॉल लग जाता है, तो आज मैं बताऊंगा कि call forwarding ko kaise ऑफ़ करोगे। अगर आपके फ़ोन में लग रहा है call forwarding, तो ये सेटिंग कौन सा है, कैसे आप ठीक करोगे। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, ध्यान से देखना होगा वीडियो को, और जो वीडियो देख रहे हो इसी खुशी में पहले वीडियो को लाइक कर देना है। फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ बेल आएगा, ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो वीडियो देख रहे हो सिंपली नीचे एड ए पब्लिक कमेंट आएगा, एड ए पब्लिक कमेंट में आपको एक कमेंट कर देना है, call forwarding, call forward, call forward trick, बस इतना एक कमेंट आपको कर देना है। जैसे कर दोगे, कर देने के बाद कमेंट हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको करना क्या होगा, अगर आपका फ़ोन नंबर गलती से कॉल फॉरवर्ड पे चला गया तो उसको कैसे बंद करोगे, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, जो कॉल का जो आपका फ़ोन है, फ़ोन का जो फ़ोन है इसमें चले जाना है। जैसे आप इस पे जाओगे, जाने के बाद देखना किसी किसी एंड्रॉयड फ़ोन में ऊपर रहता है सेटिंग, किसी किसी एंड्रॉयड फ़ोन में नीचे रहता है और किसी किसी फ़ोन में इस साइड पे रहता है। तो जहाँ पे भी होगा इसमें क्लिक करना होगा, फिर आपके पास सेटिंग आएगा, तो सेटिंग पे क्लिक कर देना होगा। और कर देने के बाद सिंपली यहाँ पे देख सकते हो जो कि तीसरे नंबर पर call forwarding सेटिंग रहेगा, तो इसी call forwarding सेटिंग पे आपको क्लिक करना होगा। और जिस नंबर पे आपका call forwarding हो रहा है, दूसरा लोग कॉल करके आपको बता रहा है कि तेरा नंबर फॉरवर्ड बता रहा है, तो आपको उसी नंबर को क्लिक करना होगा। और उसी नंबर को क्लिक करने के साथ साथ फिर वॉइस आएगा, वीडियो कॉल आएगा, तो आपको वॉइस पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद simply network SIM card error, इस तरफ से ऑलवेज फॉरवर्ड ऑफ, तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे नंबर रहेगा तो आपको ऑलवेज फॉरवर्ड जो है ऑफ कर देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली इस तरफ से फिर ऑफ कर लेना होगा। जैसे अभी ऑफ है, अगर कॉल फॉरवर्ड रहेगा तो यहाँ पे नंबर बता, बता देगा, ठीक है। तो इस तरफ से आपको इसमें नंबर पे क्लिक करके फिर यहाँ पे ऑफ कर देना है, ठीक है। और यही वो सेटिंग है जो यहाँ से आप call forwarding को ऑफ कर सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर देना। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। जय हिंद।